नमस्कार दोस्तों, welcome to PK special classes. PK special classes में आपका दो, दोस्तों स्वागत है। ये प्रश्नोत्तर का तीसरा पार्ट है। मैंने दूसरा पार्ट और पहला पार्ट पहले अपलोड कर दिया है। यदि वो आपने नहीं देखा है तो मैं अपने डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दिया हूँ, वहाँ से आप देख सकते हैं। तो, तो, तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। आज हम लोग बात करेंगे RASTRIY MANVADHIKAR AYOG या RAJY MANVADHIKAR AYOG। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन। RAJY MANVADHIKar AYOG या राज्य RAJY MANVADHIKar AYOG या RASTRIY MANVADHIKar AYOG में कुल कितने सदस्य होते हैं? तो दोस्तों इसमें जो सदस्यों की संख्या है, एक अध्यक्ष होता है और आठ सदस्य होते हैं। याद रखिएगा, एक अध्यक्ष होता है और आठ सदस्य होते हैं। मानवाधिकार संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ तिरानवे इसका नाम है। तो मानवाधिकार संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ तिरानवे कहाँ पर विस्तार है इसका, कहाँ पे कहाँ कहाँ इसको प्राविधित किया गया है? तो दोस्तों ये संपूर्ण भारत में है, लेकिन परंतु जम्मू कश्मीर के संबंध में नहीं है। जम्मू कश्मीर में कुछ ही स्थानों पर है जहाँ पर अनुसूची वन और सूची सातवीं अनुसूची की सूची वन और सूची थ्री में कुछ प्रविष्टियाँ प्रदान की गई है, वहाँ पे लागू होता है। अर्थात हम कह सकते हैं कि जम्मू कश्मीर को छोड़ के संपूर्ण भारत पर। आइए स्टार्ट करते हैं। मानवाधिकार की परिभाषा निम्न में से कहाँ किस में दी गई है? तो ये जो दी गई है परिभाषा वो धारा दो के डी में है। धारा दो के डी में मानवाधिकार की परिभाषा दी गई है। नेक्स्ट आते हैं, मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष को कौन हटा सकता है? मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष या सदस्यों को कौन हटा सकता है? तो इसका आंसर है राष्ट्रपति। राष्ट्रपति मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष या सदस्यों को हटा सकता है। नेक्स्ट आते हैं दोस्तों, राज्य RASTRIY MANVADHIKar AYOG या RAJY MANVADHIKar AYOG के सदस्यों को उनके पद से कौन हटा सकता है? वो तो मैंने पहले बताया था राष्ट्रपति। लेकिन किस किस धारा के अंतर्गत हटा सकता है? तो धारा तेईस के अंतर्गत, धारा तेईस के अंतर्गत हटा सकता है। चलिए दोस्तों नेक्स्ट स्टार्ट करते हैं कि इसकी नियुक्ति कौन करता है। चलो हटाने की बात तो हो गई, लेकिन इसकी नियुक्ति कौन करता है? तो इसकी नियुक्ति भी वही राष्ट्र राष्ट्रपति ही करता है, लेकिन किस धारा के अंतर्गत करता है? धारा चार के अंतर्गत करता है। धारा चार के अंतर्गत यह नियुक्ति करता है। यदि राज्य मानवाधिकार की बात किया जाए तो राज्य मानवाधिकार के अध्यक्ष की नियुक्ति राज्यपाल करता है, वो धारा तेईस धारा बाईस के अंतर्गत राज्यपाल। राज्य मानवाधिकार का आयोग का अध्यक्ष और सदस्यों की जो नियुक्ति करता है वो राज्यपाल करेगा। राष्ट्रीय मानवाधिकार यदि होगा तो वो राष्ट्रपति करेगा। अब राज्य मानवाधिकार आयोग का अध्यक्ष होता कौन है? तो जो किसी उच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश रहा हो, अर्थात राज्य मानवाधिकार आयोग का वही अध्यक्ष हो सकता है जो उच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश रहा हो, अर्थात पूर्व उच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश।
चलिए दोस्तों, अब नेक्स्ट आते हैं कि अब राज्य मानवाधिकार का सदस्य कौन कौन होते हैं। तो चलिए तो ये सदस्य होते हैं जो किसी उच्च न्यायालय का न्यायाधीश रहा हो, या तो ये हो सकता है सदस्य, या ये हो सकता है जो किसी जिला न्यायालय का न्यायाधीश रहा हो, या ऐसे व्यक्ति जो मानवाधिकार के मामलों का ज्ञान या व्यवहारिक अनुभव रखता हो। इन तीनों में से यदि कोई भी, इन तीनों में से कोई भी हो सकता है। राज्य मानव नेक्स्ट आते हैं, राज्य मानव आयोग का मुख्य कार्यपालक कहलाता है सचिव। उसका जो मुख्य कार्यपालक होगा उसका सचिव कहलाता है। राज्य मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष अपने पद से कब तक बना रहता है? या तो पाँच वर्ष तक होगा या तो सत्तर वर्ष से अवधि तक होगा, अर्थात सत्तर अवधि तक, सत्तर अवधि के बाद हो है तो वो ऑटोमेटिक हट जाएगा। नेक्स्ट आते हैं, तो इस अधिनियम के अधीन नियम बनाने की शक्ति किसके पास है? राष्ट्रीय मानवाधिकार या राज्य मानवाधिकार में जो नियम बनता है वो राज्य सरकार भी बना सकती है और केंद्र सरकार भी बना सकती है। नेक्स्ट आते हैं, RASTRIY MANVADHIKar AYOG का मुख्यालय कहाँ पे है? तो दोस्तों RASTRIY MANVADHIKar AYOG का मुख्यालय दिल्ली में है। नेक्स्ट आते हैं, राष्ट्रीय मानवाधिकार संरक्षण अधिनियम कब प्रवर्तन में आया? तो यह है, इसका आंसर है, इसको आप लोग याद रखिएगा। राष्ट्र मानवाधिकार संरक्षण अधिनियम यह परिवर्तन में आया है 28 सितंबर उन्नीस सौ तिरानवे। 28 सितंबर उन्नीस सौ तिरानवे लागू हुआ है, परिवर्तन अर्थात लागू हुआ है। और इसमें जो टोटल अध्याय है आठ अध्याय है और तिरालीस धाराएं हैं। मानव मानवाधिकार संरक्षण अधिनियम में जो अध्याय है वो आठ है और तिरालीस धाराएं हैं। नेक्स्ट आते हैं दोस्तों, राज्य मानवाधिकार आयोग अपनी रिपोर्ट किसे सौंपता है? तो अपनी रिपोर्ट जो है वो राज्य सरकार को प्रत्येक वर्ष अपनी जो रिपोर्ट बनाता है उसको सौंपता है। राज्य मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष का कार्यकाल पहले मैंने बताया है पाँच वर्ष होता है या सत्तर वर्ष से, सत्तर वर्ष के बाद नहीं हो सकता। नेक्स्ट आते हैं, मानवाधिकारों का प्रथम सम्मेलन किस देश में आयोजित हुआ था? एक क्वेश्चन पिछली बार का पूछा हुआ है, आप इसको एक बार याद कर लीजिएगा। मानवाधिकार का जो प्रथम सम्मेलन हुआ था, अंतर्राष्ट्रीय जो सम्मेलन हुआ था वो तेहरान में हुआ था। तेहरान जो ईरान की राजधानी है। चलिए नेक्स्ट आते हैं दोस्तों, तो मानवाधिकार संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ तिरानवे के अंतर्गत उसके अध्यक्षों और सदस्यों की नियुक्ति पहले मैंने बता दिया है कि जो नियुक्ति करेगा वो नियुक्ति करेगा राष्ट्रपति। नेक्स्ट आते हैं दोस्तों, janhit yachika में आते हैं। थोड़ा क्वेश्चन आते हैं janhit yachika से, जैसे कि जनहित janhit yachika का जन्म कहाँ से हुआ है? तो इसका आंसर है अमेरिका। अमेरिका से janhit yachika, इसको पी आई एल भी बोलते हैं।
इसमें से एक दो क्वेश्चन आ जाते हैं कभी कभी। इसे भारत में janhit yachika कौन किसने प्रारंभ किया? तो इसका आंसर है न्यायमूर्ति पी एन भगवती ने प्रारंभ किया। janhit yachika किस न्यायालय के समक्ष दायर की जा सकती है? तो ये उच्च न्यायालय के में भी दायर की जाती है और उच्चतम न्यायालय में भी दायर की जाती है। अब यह है कि janhit yachika किसके विरुद्ध दायर की जा सकती है? तो दोस्तों एक केंद्र सरकार के विरुद्ध भी दायर की जाती है, राज्य सरकार के विरुद्ध भी दायर की जाती है, या नगर पालिका परिषद या सरकारी विभाग, कोई भी सरकारी विभाग हो, तब सबके विरुद्ध ये दायर की जा सकती है। कोई वाद हो जो जनहित लोकहित वाद कब माना जाएगा, कि ये janhit yachika में दायर की जाएगी। तो सद्भावनापूर्ण हो या उसके उद्देश्य से अनुचित लाभ अर्जित करना न हो, अर्थात कोई लाभ न हो इससे, या राजनीतिक राजनीति से प्रेरित न हो, तो ऐसी यदि कोई याचिका है तो वो दायर की जा सकती है। नेक्स्ट आते हैं दोस्तों, अब इसको ये है कि दायर की जा सकती है, तो इसमें एक क्वेश्चन और भी उठता है कि कौन लोग या क्यों दायर की जाती है। तो इसमें कुछ क्वेश्चन ये उठते हैं कि कौन लोग, जब लोगों को सामूहिक हितों के खिलाफ सरकार की योज, योजना या फैसला के खिलाफ हो या किसी व्यक्ति का मौलिक अधिकार का हनन होता हो, यदि इन दोनों का कोई भी अस्तित्व है, अर्थात कोई किसी व्यक्ति के मौलिक अधिकार का हनन हो रहा है या सरकार के खिलाफ कोई योजना है, तो इन दोनों के विरुद्ध आप janhit yachika दायर कर सकते हैं। नेक्स्ट आते हैं दोस्तों, अब ये आते हैं कि कौन व्यक्ति दायर कर सकता है janhit yachika को। तो कोई भी व्यक्ति कर सकता है, सामाजिक हित भावना रखने वाले व्यक्ति कर सकता है या व्यथित व्यक्ति कर सकता है, अर्थात कोई भी व्यक्ति याचिका दायर कर सकता है। नेक्स्ट आते हैं दोस्तों, तो इसमें इतने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन janhit yachika में नहीं, एक दो क्वेश्चन पूछ जाते हैं। जैसे स्वास्थ्य से संबंधित जनहित वाद कौन से, पिछली एक किसी क्वेश्चन किसी भी पेपर में एक बार आया था कि स्वास्थ्य से संबंधित जनहित वाद कौन सा है, तो सी, इसका परमानंद कटारा बनाम भारत संघ उन्नीस सौ नवासी, ये जो वाद हुआ था ये स्वास्थ्य स्वास्थ्य से हुआ था। इसमें ये बताया गया था कि प्रत्येक रोगी को, चाहे वह पुरुष हो या स्त्री हो, जवान हो या बूढ़ा हो अथवा बच्चा हो, तुरंत चिकित्सीय उसको सुविधा मिलना चाहिए, इसमें बताया गया। तो इसलिए ये क्वेश्चन इम्पोर्टेंट है कि कोई भी हो उसको तुरंत चिकित्सा की आवश्यकता देनी चाहिए या पड़ती है। नेक्स्ट आते हैं दोस्तों, तो एक क्वेश्चन ये भी आया था एक बार, अभयानंद मिश्र बनाम बिहार राज्य निदर्शकवाद क्या है? तो जो आपराधिक प्रयास पर ये है, ये भारतीय दंड संहिता एक पाँच सौ ग्यारह में यह इसके लिए बताया गया था कि अभयानंद बनाम बिहार राज्य मामला उठाया गया था। और वासुदेव बनाम पेप्सू राज्य जो है ये मत्तता से संबंधित है, जो भारतीय दंड संहिता छियासी के अंतर्गत है। तो दोस्तों आ, मेरा वीडियो कैसा लगा प्लीज़ बताइएगा, और आप मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी तक सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि अभी नेक्स्ट वीडियो सूचना का अधिकार अर्थात आरटीआई जो 2005 है, इस पर भी दो चार क्वेश्चन आ जाते हैं, इस पर भी मैं वीडियो बनाऊंगा, तो उस पर आपको उसका फ़ायदा मिलेगा, जिससे आपको UP SI में पेपर देने में और भी आसानी होगी। धन्यवाद।